गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि ग्रैंड एल्डर इस सिचुएशन का फायदा उठा हमारे हीरो क्वांग को अरेस्ट करने का ऑर्डर दे देते हैं, पर क्वांग उन सभी को वहाँ ऐसा करने नहीं देता। अब यह देख ग्रैंड एल्डर खुद वहाँ अपने टावर को बाहर निकालते हुए सीधा बैटल ग्राउंड में क्वांग के सामने आ जाते हैं। अब आगे जहाँ इस एपिसोड की शुरुआत में ग्रैंड एल्डर क्वांग से कह रहे होते हैं कि तुम्हें क्या लगता है तुम यहाँ अपनी मामूली सी पावर के साथ मेरे सामने खड़े होने के भी लायक हो? जिस पर वहाँ क्वांग कहता है कि भले ही मैं अभी अपनी पावर के साथ आपके सामने खड़े होने के लायक नहीं हूँ, पर इसका यह मतलब नहीं है कि यहाँ कोई और आपके सामने खड़ा नहीं हो सकता है। अब यह सुन वो ग्रैंड एल्डर वहाँ गुस्साते हुए कहते हैं कि आखिर तुम यहाँ मुझे क्या कहने की कोशिश कर रहे हो। अब इतना कहते ही वो वहाँ अपनी पावर को एक्टिवेट कर अपने नीचे एक फॉर्मेशन क्रिएट कर लेते हैं, जिसके अंदर से वो वहाँ काफी सारी फायर स्टोन को बाहर निकाल लेते हैं। अब यह देखकर वहाँ के सभी के सभी लोग हैरान हो जाते हैं। पर तभी इधर वो उन फायर स्टोन से सीधा हमारे हीरो क्वान के ऊपर अटैक कर देते हैं। अब इस अटैक को देख क्वांग वहाँ घबरा जाता है। पर तभी काफी तेजी से क्वांग के पीछे से ब्लड वुल्फ गैंग के लीडर जुलैंग वहाँ आ जाते हैं और उन सभी के सभी फायर स्टोन को अपनी पावर की मदद से वहाँ डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था, क्वांग जुलैंग की मेरिडियन को पूरी तरह से ठीक करने के बदले में उनकी मदद मांगी थी उस ग्रैंड एल्डर के खिलाफ। अब इस अटैक को वहाँ डिस्ट्रॉय करने की वजह से वो ग्रैंड एल्डर वहाँ से पीछे की ओर चले जाते हैं। तभी इधर जुलैंग कहता है कि चू फैमिली के सबसे बड़े एल्डर यहाँ एक जूनियर पर हमला कर रहे हैं, पर ऐसा करना तो आपके खिलाफ है। अब यह देख ग्रैंड एल्डर वहाँ जुलैंग का नाम ले लेते हैं। अब जुलैंग का नाम सुन वो सभी के सभी लोग वहाँ चौंक जाते हैं, जिसके बाद वहाँ ग्रैंड एल्डर जुलैंग से कहते हैं कि मुझे नहीं पता आखिर उसने तुम पर किस तरह का यहाँ एहसान किया है जो तुम यहाँ उसकी मदद करने को आए हो, पर मुझे लगता है तुम्हें यहाँ चू फैमिली के पर्सनल मामलों में अपनी टांग नहीं अड़ानी चाहिए, क्योंकि तुम तो एक ब्लड वुल्फ गैंग के लीडर हो, कोई चू फैमिली के मेंबर नहीं। जिस पर जुलैंग वहाँ कहता है मैं अब आपकी कोई भी बात नहीं सुनने वाला। अब ये सुनकर ग्रैंड एल्डर वहाँ कहते हैं कि अगर ऐसी ही बात है तो तुम मुझे बाद में कोई दोष मत देना। अब इतना कहते ही वो वहाँ अपनी स्पिरिचुअल पावर को रिलीज कर देते हैं और अपने कई सारे एल्डर को वहाँ बुला लेते हैं। अब यह देख जुलैंग वहाँ इस पर हंसते हुए कहता है कि अगर ऐसी ही बात है तो मैं भी यहाँ देखना चाहूंगा आखिर में कौन आज यहाँ क्वांग को छूने की भी हिम्मत कर पाता है। अब इतना कहते ही जुलैंग भी वहाँ अपने कई सारे लोगों को बुला लेता है, जिसके बाद वो वहाँ क्वांग से कहता है क्वांग आज तुम यहाँ अपनी बिल्कुल भी चिंता मत करो, मेरे रहते तुम यहाँ बिल्कुल सुरक्षित हो। अब यह सुनकर क्वांग वहाँ कहता है कि आप बस यहाँ मेरी बहन और मिस लू को प्रोटेक्ट करें, और जहाँ तक मेरी बात है तो ये बुढ़ा मुझे अभी नहीं मार सकता। अब यह सुन ग्रैंड एल्डर वहाँ अपने सभी एल्डर को उन पर अटैक करने का ऑर्डर दे देते हैं, जो सुनते ही वो एल्डर वहाँ उन पर अटैक करने के लिए आगे की ओर बढ़ जाती हैं। पर यह देख जुलैंग के सभी लोग उन एल्डर से वहाँ निपटना शुरू कर देते हैं, जहाँ दोनों ही तरफ के सभी लोग एक दूसरे को वहाँ काफी अच्छी टक्कर दे रहे होते हैं। अब यह देख कर जुलैंग वहाँ ग्रैंड एल्डर से कहता है, आप वहाँ चुपचाप से डरपोकों की तरह खड़े क्यों हो, चलो अब आप भी आ जाओ। अब यह सुनते ही ग्रैंड एल्डर वहाँ गुस्साते हुए कहते हैं कि तुम्हें क्या लगता है मैं तुमसे यहाँ डरता हूँ। अब इतना कहते ही वो वहाँ सीधा जुलैंग पर अटैक करने को चले जाते हैं, जो देखकर जुलैंग भी वहाँ अपनी पावर को एक्टिवेट कर तुरंत ही उनके अटैक को वहाँ रोक देता है, जिस वजह से वहाँ काफी तेज ऑरा रिलीज हो जाता है। पर तभी इधर ग्रैंड एल्डर वहाँ से पीछे की ओर आ जाते हैं, जिसके बाद वहाँ जुलैंग भी अपने टावर कल्टीवेशन को शो करते हुए सीधा हवा में चला जाता है। अब यह देख कर कुआंग वहाँ कहता है कि जुलैंग तो टावर कल्टीवेशन के फोर लेवल पर है, सच में वो तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सन है। तभी इधर जुलैंग सीधा ग्रैंड एल्डर को वहाँ पंच पर पंच मारते ही जा रहा होता है, जिसके बाद वो वहाँ अपना एक काफी पावरफुल सा अटैक ग्रैंड एल्डर के ऊपर कर देता है। यह देख ग्रैंड एल्डर भी वहाँ उस पर एक अटैक लॉन्च कर देते हैं, पर वो अटैक गलत डायरेक्शन में जाकर सीधा कुआंग की ही बहन की ओर आ रहा होता है। अब यह देख कुआंग की बहन वहाँ डर जाती है, पर तभी वहाँ जल्दी से कुआंग अपनी एक शील्ड को क्रिएट कर देता है और उस अटैक से उन सभी को वहाँ बचा लेता है और उन सभी से कहता है कि तुम सभी यहीं पर रहना और कहीं मत जाना, जिस पर उसकी बहन उससे कहती है कि अब तुम यहाँ क्या करने को जा रही हो। तभी इधर जुलैंग और ग्रैंड एल्डर में काफी खतरनाक फाइट चल रही होती है, पर तभी ग्रैंड एल्डर जुलैंग को वहाँ एक पंच मार दूर कर देते हैं और अपनी एक फॉर्मेशन को वहाँ क्रिएट करते हुए कुआंग से कहते हैं कि पागल लड़के, अब तुम यहाँ मरने वाले हो। अब इतना कहते ही वो वहाँ उस पर एक अटैक कर देते हैं। अब यह देख कर कुआंग भी वहाँ अपने थंडर शील्ड फॉर्मेशन को क्रिएट करते हुए उनके अटैक पर अपनी भी एक अटैक कर देता है, जिस वजह से वहाँ काफी तेज एनर्जी रिलीज हो जाती है और कुआंग थोड़ा घायल हो पीछे की ओर आ जाता है, जिस पर वो ग्रैंड एल्डर वहाँ कुआंग से कहते हैं, क्या तुम्हें अभी नहीं पता है कि तुम यहाँ आखिर किस पावरफुल पर्सन से फाइट कर रहे हो। अब इतना कहते ही वो वहाँ एक और अटैक को रेडी करते हुए सीधा कुआंग पर अटैक करने को कहते हैं। बाय the way वहाँ जुलैंगा सीधा ग्रैंड एल्डर पर अटैक कर देता है, पर ग्रैंड एल्डर भी वहाँ तुरंत ही जुलैंग के अटैक को ब्लॉक कर देते हैं और उसे यहाँ से दूर कर देते हैं। पर तभी अब जुलैंग जैसे ही वहाँ अपनी पावर को फिर से एक्टिवेट कर उन पर अटैक करने की कोशिश करता है, वो वहाँ देखता है कि वो तो अपनी पावर को वहाँ यूज ही नहीं कर पा रहा है, क्योंकि उसकी मेरिडियन अभी यहाँ पूरी तरह से ठीक नहीं हुई थी। पर तभी इतनी ही देर में वहाँ ग्रैंड एल्डर अपने एक काफी पावरफुल मॉडर्न बैल के अंदर खुद को कैद कर देते हैं। अब यह देखकर कुआंग वहाँ अपनी गोल्डन मेरिडियन आर्ट और थंडर सील की पावर को कंबाइन करना स्टार्ट कर देता है, जिस वजह से वहाँ काफी तेज एनर्जी रिलीज हो जाती है। पर तभी इधर दोनों तरफ के लोग आपस में फाइट करते हुए अचानक से उस एनर्जी को देख वहाँ रुक जाते हैं। तभी इधर कुआंग उन दोनों ही पावर को वहाँ कंबाइन कर एक काफी पावरफुल सा फॉर्मेशन क्रिएट कर चुका होता है, जिससे काफी खतरनाक थंडर लाइटनिंग निकल रही होती है। अब यह देखकर जुलैंग वहाँ कहता है कि कुआंग के पास इतनी पावरफुल टेक्निक्स हैं। तभी इधर कुआंग वहाँ अपनी थंडर लाइटनिंग अटैक से सीधा उस ग्रैंड एल्डर के माउंटेन बैल के ऊपर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है, जो देखकर उस बैल के अंदर से ग्रैंड एल्डर वहाँ कहते हैं कि कुआंग यहाँ जिस टेक्निक का इस्तेमाल कर रहा है वो सच में बहुत ज्यादा पावरफुल है। तभी इधर कुआंग अपने उस फॉर्मेशन के अंदर से दो काफी पावरफुल सा थंडर लाइटनिंग अटैक सीधा उस बैल के ऊपर कर देता है, जिस वजह से वहाँ उस बैल पर क्रैक आ जाती है। पर फिर भी ग्रैंड एल्डर वहाँ उस अटैक को संभालने की अपनी पूरी कोशिश कर रहे होते हैं। पर तभी इधर कुआंग वहाँ अपनी थोड़ी और पावर का यूज कर उस बैल पर वहाँ अटैक कर देता है, जो देख ग्रैंड एल्डर वहाँ पूरी तरह से घबरा जाते हैं और वो बैल वहीं के वहीं डिस्ट्रॉय हो जाती है, जिस वजह से उससे वहाँ काफी तेज एनर्जी रिलीज हो जाती है और वहाँ सभी लोगों को इफेक्ट कर रही होती है। इधर वो ग्रैंड एल्डर वहाँ काफी घायल हो पीछे की ओर आ जाते हैं, जो देखकर वहाँ के सभी लोग उन्हें संभालने के लिए जैसे ही वहाँ से आगे की ओर बढ़ते हैं, वैसे ही हमारा हीरो कुआंग उन्हें वहाँ अपनी आंखें दिखा उन्हें आगे की ओर बढ़ने से रोक देता है, जिस वजह से वो सभी के सभी लोग वहाँ कुआंग से डर वहीं के वहीं रुक जाते हैं। अब यह देख जुलैंग वहाँ हंसते हुए कहता है, सच में तुम काफी ज्यादा पावरफुल हो और उन्हें हराने के योग्य भी। अब यह सुन वहाँ के सभी के सभी लोग आपस में बातें करने लगते हैं कि कुआंग सच में काफी पावरफुल पर्सन है, वो भी हमारे पूरे सियांग सिटी में। जिसके बाद वहाँ कुआंग की बहन भी खुश हो कहती है कि मेरा भाई एक सच में काफी पावरफुल पर्सन है। पर यह देख मिस लिनरो के तो वहाँ होश ही उड़ जाते हैं और वो कहती है कि ये तो इम्पॉसिबल है, ये हो ही नहीं सकता। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.